ब्रत का सबसे पहला नियम, एका दशी ब्रत का सबसे पहला नियम है कि आप जिस दिन ब्रत करो उसके एक दिन पहले भक्ति का संचार इस हरदय में कर लीजिए। जिस दिन आप बरत करो जैसे एकादशी का बरत कर रहे हो तो दश्मी के दिन शाम का समय जब आवे रात्री जब होने लगे शाम का समय आवे और रात्री का आप जब भोजन गरन करो तो उस भोजन में कोई ऐसा पदार्त गरन मत करिये जिस पदार्त के कारण आपकी एकादश बिगड़ जा कि एक दशी का दूसरा नियम बहुत ध्यान से सुनियेगा जिस दिन आपकी एकादशी का भृत हो उस दिन प्रयास करिएगा कि अपने हाथ से किसी भी ब्रच की कोई पति तूटे ना अपने हाथ से किसी भी ब्रक्ष की पौधे की किसी भी ब्रक्ष की पत्ति अपने हाथ से ना तूटे बहुत ध्यान दिजेगा मरत एका दशी का ये दूसरा नियम है कि अपने हाथ से किसी पौधे की किसी ब्रक्ष की किसी डाली की कोई पत्ति कोई पत्ति ना तूटे इसका प्रयास करिए यहां पर तीसरे नंबर का जो चोथे नंबर का जो उपाय बताया है उपवास करने का जुनियम बताया उसमें बंदन किया एका रशी के दिन अगर आपका अब्रत है तो आप भूल वश्वी डब्बे में रखी हुई रोटी गाय को ना देते हुए कुछ थोड ज्ब्रत का सो यह घुझा है रोटी ही दिए यदि मैं से निकाल इंग आई रोटी देना देओ मना नी बाकी के दिना आप के बेटे से के दो रोटीडिया पर आप अपने हाथों से आप अप प्रहर है तो अप फलार कही तान गॉमाता को दीजिए अ कि आच्पा बढ़नन कि चतुर्त भाव में बन सके जितना एका रशी के दिन भगवान का ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें या अपने गुरु मंत्र का स्मर्ण करें जो मंत्र आपके हुर्दय में समाहित हो श्रीशिवाये नमस्तु व्यम ओम नमस्षिवाये र पांच वनियम कहा, जिस दिन आपका ब्रत रहे, किसी निंदक से बात ना कर, निंदक जानते हो, बाई दूझ के दिन, दिवाली की जो बाई दूझ हो ली दूझ हो तो एक इसा गोबर का वाई दूझ बनाते हैं, और पास में चुगल खोर भी बना है, और चुगल खोर वी ब पाटादर लो किसी ने आकर आपको निंदा तर्वी दी तुरंत सूरी नराइन भगवान का दर्शन करें और तीन बार उनका दर्शन करकर नेत्र बंद करें तब जाकर निंदा जो अंदर गई है अंदर पवीत्रता प्रदाम करें तब जाकर एकादसी का ब्रत लगे अगला किम में अपने द्वाराओ की यत्या प्रियास करना किसी को नियम और प्रियास करिएगा एकादसी जब दर भी कारें तो लुक्त करें दarım से जुड़ी हुए एकादसी कंधर जोनु होती है जो एकी एकादशी दोदशी से जूड़ी हो दसमी से नहीं दसमी से जूड़ी हुई एकादशी वर्द कहलाती है और दोदशी से जूड़ी हुए एकादशी पून्य फल परदान करकर वैश्णव को भगवान के चरह में छोड़ाती है इसलिए एकादशी दोदशी से जूड़ी उस दिन घर में बुवारी जाडू आदिक जो लगती है वो दूसरा लगा ले क्यों उसका वर्णन है अगर आप बुवारी लगाएंगे जाडू लगाएंगे पहुचा लगाएंगे तो हो सकता है कोई जीव आपके हाथ के द्वारा मत जाए कि सारे व्रतों में केवल एक व्रते सा होता है एक आदशी का जिसका उद्ध्यापन पहली एक आदशी पर भी कर सकते हो सारे उद्यापन में केवले एक उद्यापन ऐसा होता है सारे व्रतों में एक व्रत का उद्यापन ऐसा होता है वह एका दशी का यह जरूरी नहीं कि चब्विस पूरी होगी तभी तुम करोगे या तो पहली में कर लो या पिर चब्विस पूरी हो तब कर अगर तुमको इसा जितनी एकादसी करोगे वो सारी तुमारे खाते में जुड़ती जाई मतलब बेंक में खाता खोल लो ठीक है खाता खुल लिया अब जितना कमाता जाओगा उसमें डालते जाओ जितनी कमाई करके लाओगे उसमें जमां करते जाओ एकादसी एक बार उद्ध्यापन पहले भी उद्ध्यापन करें बहले 5 10 11 12 जितनी एकादसी हो जाए चबवीस हो जाए ज्यादा अची है तो आप करें तो माग महिने की शुकल पक्च की एकादसी के दिन आप उद्ध्यापन करें प्रयास रखते हुए प्रयास रखते हैं अ बड़े महिने के अंतरगर जो सावन भादो कुमार कार्तिक जो चार महिना होते हैं बगवान के सयंद करने के इसके अंतरगत एकादसी का उद्ध्यापन नहीं होता और इसके अंतरगत उद्ध्यापन करना भी नहीं चाहिए एकादसी का उद्ध्यापन माघ महिने की शुक्लत अच्छ की एकाद शी के आप बहुत द्रेम से आनंद के साथ करिए मारत पर नंतु एकाद शी के अध्यापन में सबसे ज़्यादा अगर कुछ जरूरी होता है तो 24 तरहा का नेवेद्ध शावाइद्ध लिक्तनी तरहा का 24 तरहा का नेवेद्ध अब अप्र दो प्रभाद रहा कि लोग क्या तोप्रापाग वन पालिए एक दो किलो गलों चोवीज अगरत देता है है इस फिक्रत नहीं है कि जोविस-तरह का ने विद्ध है कि है महाराज है एक-दाशी के दिन लो थी आ मिलट टुजन पूरी तयारी करकर मंडला कर विद्वान भी भामजन को बिला कर कर्मकांडी भ्रहमण को बुला कर जो बत सेवा में एकार्सषि का उद्ध्यापन कर नहीं प्रिणाम करकर एकाद्शिक उजन करवाइए और उस मंदल की पूजन कराकर हवन दो दशी को कराई एका दशी को हवन नहीं एका दशी के उध्यापन का जो हवन होता है वो दशी को